स्टूडेंट स्वागत है आपका अपने ही चैनल Treasure of Knowledge में। सो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे B.Com BBA First Year के फाउंडेशन कोर्स का पेपर वन का सॉल्यूशन। जी स्टूडेंट्स, आधार पाठ्यक्रम का फर्स्ट जो पेपर है जो कि हमारा पार्ट ए और पार्ट बी से मिलकर बना था, मतलब कि पार्ट ए जो हमारी हिंदी लैंग्वेज है और पार्ट बी जो है वो हमारी इंग्लिश लैंग्वेज है। सो हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज इंडियन कल्चर से मिलकर हमारा जो पेपर है फर्स्ट जो हमारा फाउंडेशन कोर्स का है, आधार पाठ्यक्रम का है, इसका सोल्यूशन आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड कराने वाला हूँ। तो ये जो पेपर है ये BU University मतलब बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी भोपाल का है। और साथ में आपको ये बता दूं कि ये जो न्यू पद्धति आई है तो न्यू शिक्षा नीति के अनुसार ये जो पेपर है वो आपके सामने है, ठीक है। तो न्यू शिक्षा नीति के अनुसार जो पेपर आया था, इस पेपर के इंग्लिश की ग्रामर का सोल्यूशन आज इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप इस पेपर को देख लीजिए और हम डायरेक्टली चलते हैं इंग्लिश की तरफ जो कि हमारा पार्ट बी है। तो पार्ट ए में आपके हिंदी के क्वेश्चंस हैं जो कि सारे ही क्वेश्चंस हमारे ऑब्जेक्टिव हैं, मतलब कि एमसीक्यूज मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इसमें पूछे गए थे। तो हम आ जाते हैं पार्ट बी। तो पार्ट बी में भी देखिए ये क्वेश्चन थे जो कि आपके चैप्टर से लिए गए हैं, तो जो चैप्टर्स की आपने स्टडी की होगी तो इन सभी के आंसर्स आपके पास ऑलरेडी होंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप मुझे कमेंट्स कर दीजिएगा, इनके आंसर मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। फिलहाल हम कवर करने वाले हैं ग्रामर का पोर्शन, जो कि हम चलते हैं थर्टी फाइव नंबर की क्वेश्चन से, ठीक है। तो मैं आ जाता हूँ थर्टी फाइव नंबर पे। तो ये हमारा थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है। यहाँ से मैं आपको इसके क्वेश्चंस के आंसर्स बता देता हूँ, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है मतलब कि थर्टी फाइव नंबर का जो क्वेश्चन है, which of the following is a suffix of wind. तो इसका आपको सफिक्स बताना है। तो देखिए सफिक्स क्या होता है, सबसे पहले तो पता आपको होना चाहिए कि सफिक्स क्या होता है। बच्चों सफिक्स जो होता है ये होता है हमारा प्रत्यय। जी हाँ, हिंदी में प्रत्यय जो कि किसी वर्ड के लास्ट में ऐड किया जाता है, ठीक है। और प्रीफिक्स जो होता है उसको हम कहते हैं उपसर्ग, जो कि वर्ड की बिगिनिंग में किसी भी वर्ड की स्टार्टिंग में यूज़ किया जाता है और उसके मीनिंग को चेंज कर देता है और अपोजिट भी बन जाता है वो वर्ड ज़्यादातर। तो फिलहाल ये जो हमारा क्वेश्चन है थर्टी फाइव नंबर के जो क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा सी वाला। जी हाँ, वाई इसमें ऐड हो जाएगा तो ये विंडी बन जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है ये हमारा सी वाला। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का राइट आंसर है आपका सी, ठीक है। चलिए अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ। सो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर जो थर्टी सिक्स है, तो थर्टी सिक्स का क्वेश्चन है which of the following is a suffix of enjoy. तो एंजॉय का आपको सफिक्स बताना है। सफिक्स मैंने आपको अभी बताया था, सफिक्स किसी वर्ड के लास्ट में ऐड होने वाला वर्ड है, ठीक है। तो उसको सफिक्स कहा जाता है जो वर्ड के लास्ट में ऐड होता है। स्टार्टिंग में ऐड होने वाले को प्रीफिक्स कहते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा थर्टी सिक्स नंबर का, वे हमारा सी वाला, ये हो जाएगा इंजॉयबल। क्या हो जाएगा? इंजॉयबल हो जाएगा। तो राइट आंसर हमारा इसका भी सी राइट आंसर है, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन जो है इसमें हमसे पूछा जा रहा है which of the following is a prefix of the word nutrition. तो देखिए प्रीफिक्स, तो प्रीफिक्स मैंने आपको अभी बताया था, प्रीफिक्स जो है ये हमारा कहलाता है उपसर्ग। क्या होता है? उपसर्ग हिंदी में इसको कहते हैं, जो कि किसी भी वर्ड की स्टार्टिंग में यूज़ होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा बी वाला। जी हाँ, न्यूट्रिशन का मेल न्यूट्रिशन राइट आंसर होगा, जो कि कुपोषण होता है, पोषण का कुपोषण हो जाएगा, तो बी इसका राइट आंसर है।
ओके स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन नंबर 37 का जो राइट आंसर है ये हमारा बी वाला राइट आंसर है, ठीक है। 37 का राइट आंसर बी है। अब हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ। तो देखिए हमारा 38 नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें हमसे कहा जा रहा है a prefix is placed at the blank space of a word to modify और चेंज इट्स मीनिंग। अब देखिए जो प्रीफिक्स होता है, अब ये किसी भी वर्ड के बिगिनिंग में ऐड होता है, सेंटर में, एंड में, नन ऑफ दिस। तो इसका आंसर आपको भी पता होगा जो कि मैंने अभी आपको रिसेंटली बताया हुआ है। इसका राइट आंसर होगा आपका ए वाला। जी हाँ, 38 का राइट आंसर है आपका ए वाला। अब prefix is placed at the beginning of a word. तो प्रीफिक्स जो किसी भी वर्ड के बिगिनिंग में प्लेस्ड होता है, बिगिनिंग में जुड़ता है, मतलब कि किसी भी वर्ड के शुरू में ऐड होता है, ठीक है, उसी को हिंदी में हम कहते हैं उपसर्ग। क्या कहते हैं? उपसर्ग। तो उपसर्ग से आप समझ जाएंगे, उपसर्ग किसी भी वर्ड के शुरू में जुड़ने वाले वर्ड को उपसर्ग कहते हैं। और प्रत्यय जिसको हम हिंदी इंग्लिश में कहते हैं सफिक्स, जो किसी वर्ड के लास्ट में ऐड होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? ए वाला होगा, बिगिनिंग। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 39 की तरफ। 39 नंबर का जो क्वेश्चन है द एंटोनिम्स ऑफ नॉलेज। तो नॉलेज का आपको एंटोनिम्स बताना है, अपोजिट बताना है, जो कि इग्नोरेंस होगा, ठीक है, इग्नोरेंस। तो नॉलेज मतलब ज्ञान और इग्नोरेंस मतलब होगा अज्ञानता। क्या मतलब होगा इसका? अज्ञानता, ठीक है। तो नॉलेज का अपोजिट होगा इग्नोरेंस। सी इसका राइट आंसर है। अब आते हैं 40 तरफ। Question number 40, the antonyms of fear. तो फियर का एंटोनिम्स आपको बताना है। देखो फियर का मतलब क्या होता है भाई? डर, ठीक है। तो अब इसमें से देखिए बॉन्डेज बिल्कुल नहीं होगा, फ्रीडम आज़ादी नहीं होगा, नैरो ये भी नहीं होगा, तो करेज होगा इसका राइट आंसर बी वाला, करेज साहस हिम्मत। तो इसका राइट आंसर क्या होगा भाई? करेज, जो कि साहस होता है, ठीक है। चलिए 41, तो क्वेश्चन नंबर 41 है the synonyms of the word joy. तो जॉय का सिनोनिम्स आपको बताना है जो कि हमारा हैप्पी होगा, बाकी तो ये काइंड और मेलनचोली और पोलाइट ये बिल्कुल नहीं होंगे। राइट आंसर इसका डी वाला है, हैप्पी, ठीक है, जॉय का हैप्पी होगा। नेक्स्ट 42, तो 42 नंबर का जो क्वेश्चन है the synonyms of the word precious. तो देखिए प्रेशियस मतलब होता है कीमती, तो इसका राइट आंसर होगा बी वाला वैल्यूएबल। चीप मतलब होता है सस्ता, एक्सीलेंट और क्वाइट बिल्कुल भी नहीं होगा। बी इसका राइट आंसर है वैल्यूएबल, ठीक है, प्रेशियस मतलब होता है वैल्यूएबल मतलब कीमती। अब हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 43 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 43 है a person who lives a wandering life is a, मतलब कि एक ऐसा पर्सन जो कि घूमता फिरता रहता है, उसका कोई ठिकाना नहीं होता है, वो कभी यहाँ तो कभी वहाँ, तो उस बंदे को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है वेगाबॉन्ड, जो कि होता है घुमक्कड़, जब इसको हम खाना बदोश भी कहते हैं। क्या कहते हैं? खाना बदोश, खाना बदोश या फिर घुमक्कड़ प्रजाति जो होती है या घुमक्कड़ जो लोग रहते हैं, जहाँ चाह वहाँ रहा, तो ऐसे लोगों को वेगाबॉन्ड कहा जाता है, जो कहीं पर भी अपने डेरा डाल लेते हैं, ठीक है। डी राइट आंसर है। 44 की तरफ आगे बढ़ते हैं। One who makes furniture is, ये तो बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो भाई जो फर्नीचर बनाता है क्या कहते हैं उसको? कारपेंटर कहा जाता है। बी राइट आंसर है। अब हम देखते हैं 45 नंबर का क्वेश्चन। तो 45 नंबर का जो क्वेश्चन है, आप ब्लैंक ऑफ म्यूजिशियन, तो इसका राइट आंसर होगा बैंड। म्यूजिशियन का बैंड होता है आ बैंड ऑफ म्यूजिशियन, ठीक है, तो बैंड राइट आंसर है। 46, तो 46 जो है आप ब्लैंक स्पेस प्लेयर्स, तो यहाँ पे आ जाएगा टीम, आ टीम प्लेयर्स, ठीक है, तो राइट आंसर होगा इसका ए।
अब फोर्टी सेवन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Forty seven, they were angry with blank space for their silly mistakes, तो राइट आंसर होगा आपका देम सेल्फ, ठीक है। तो फोर्टी सेवन का राइट आंसर होगा आपका देम सेल्फ, ठीक है, राइट आंसर ए है। अब फोर्टी एट, फोर्टी एट है the train came to a halt by, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा आपका इटसेल्फ, बी राइट आंसर है, तो यहाँ पे लगा दीजिए इटसेल्फ पे। फोर्टी नाइन को देखिए, फोर्टी नाइन नंबर का जो क्वेश्चन है, please check is knocking at the door, तो राइट आंसर होगा इसका who, please check who is knocking at the at the door, तो देखिए कौन दरवाजे पर है या कौन दरवाज़ा नॉक कर रहा है, ठीक है, हु राइट आंसर होगा, please check who is knocking at the door. अब देखते हैं लास्ट वाला जो कि फिफ्टी नंबर का है, पचास क्वेश्चन इसमें से आए थे जो कि हमारी इंग्लिश लैंग्वेज से। तो क्वेश्चन हमारा जो फिफ्टी नंबर का था, this is blank book I was looking for, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा आपका सी वाला, ठीक है, द इसका राइट आंसर है, this is the book I was looking for, तो सी इसका राइट आंसर, ठीक है। तो इस तरह से मैंने आपको ये जो ग्रामर थी जो कि हमारी इंग्लिश लैंग्वेज से पूछी गई थी, इसकी ग्रामर की कुछ क्वेश्चंस मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं, इसका सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है। अगर आपके कमेंट्स आते हैं, बाकी आपको सॉल्यूशन चाहिए, पूरे पेपर का डिटेल सॉल्यूशन चाहिए, तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके मुझसे बोल सकते हैं, तो पूरे पेपर का डिटेल सॉल्यूशन भी आपको हमारे चैनल के जरिए से प्रोवाइड करा दिया जाएगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, सो दैट आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको टाइम पर मिलते रहेंगे। Thanks for watching.